आपके साथ दीपशिखा सिंग्डाजबोत आज से शार्दिय नवरात्र के पावन पर्व की शिवात हो चुकी है नवरात्र के दुरान अलग अलग दिन मादुर्गा के नौस्वारूपो की पुचाशना करनी का पिधान है नवरात्र के पहले दिन कलश स्थापन की जाती है और इसके साथ ही मादुर्गा के प्रतम सरूप माशायल पुच्री की विधिपूर्बक उपासना की जा रही है सुभा से ही देश के अलग-अलग मंतिरों में भक्तो की भारी संख्या उम्री हुई है हरी दुआ के पसेद मंसा देवी और नैना देवी मंतिर में भक्तो के भीर लगी हुई है और लोग शक्ती के उपासना में एक ली नज़र आ रही है प्रतम का पहला दिन है और आप देख सकते हैं कि जो मा के दरबार है वहाँ पर भक्तों की भीड किस तरह से लगी ही है हम मा मंसा देवी मंदिर में हैं और किस तरह से आप देख सकते रहे हैं कि लोगों का जो हुजूम है वो उमड रहा है हाला कि अभी सुरुवाती छण है क्योंकि सुभाय का समय है तो जैसे जैसे दिन चड़ेगा और वैसे व लगों वाज़ा देवी मंदिर में कोई भी मुराद यहां पर मांगी जाए मनत मांगी जाए तो वो पूरी होती है हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे कुछ लोगों साप का लुट से आएँ प्से नवरात का समय समय हैं तो मा के दर्शन की हैं आत्म हाँ की इत अपी अब यहां पर आए है नवरात्र का समय हैं क्या मन्दिर है बहुत अच्छा है और यहां जो रोपे सानी की भी अच्छी वेवस्ता बनी है बड़ी हाए मन्दिर तो यह कुछ दालूं हमारे साथ ते जिनका साथ तोर पर कहना यही है कि मा के दर्सन करने के बाद उनकी जो मुरादें वो जरूर पूरी होंगी क्योंकि उन्होंने अपनी मुराद को लेकर यहां पर चुन्नी विवान दिया और आगर वो मुरादें पूरी होती हैं तो उसके बाद उसको खोलने के लिए यहां पहुचेंगे न्यूजिस्टेट के लिए हरी द्वार से महावीर ने गी आज शार दिन अवराद का पहला दिन है मंदिरों में उमड रहा है आस्थाका सेलाब पहले दिन माशैल पुत्री के अरादना कर रहे है भग बड़ी खबार मंदिरों में मा की अरादना के लिए उमड भगतो के भी बड़ी खबार मंदिरों में आस्थाका जन सेलाब उमड रहा है तो सुभा से ही भक्तों का ताता लगा हुआ है आज शार्दी नवराथ का पहला दिन है आज की दिन मा शैल पुत्री की पुजा अराधना होती है सुभा से ही मंदिरों में जन सहलाब उमर डाहा है भक्तों का ताता लगा हुआ है सुभा से भक्त माता नानी की दर्शन करने के लिए कतारों में लगे नज़र आए तो अब आपको हम तीरी ले चलते हैं दर्शन करवाते हैं तीरी मौजूद सुरकंडा माता मंदिर के ऐसी माननेत है कि यहाँ पर माता सती का सर का भाग गिरा था जुसकी वज़ा से इस स्थल का नाम सुरकंडा सिध्धपीट पड़ा यह मंदिर माता शक्ती की बावन सिध्धपीडों में से एक है नवरात्री में यहाँ भक्तों की भारी भीट नज़र आती है तीरी के लोग इस देवी को अपनी कुल देवी मानते हैं अज हम ले चलेंगे संकंडा मंदिर में और यहां के जो दर्षन है इतरवाएंगे और साथ ही यहां पर जो भक्त जन आयए हैं उनसे भी बात करेंगे कि क्या मानता है यहां पर क्या नाम आपका? यहीं उत्तर प्रदेश से भी यहां पे भक्त आये हैं और उनी से हम बात करेंगे कि क्या मानता हैं अगरों कैसे उनको यहां मैसूस हो रहा है? क्या नाम आपका? मेरा नाम संगीता अगरोल है इसमोर से हम माता कुसमानगा के दर्सन करने आए हैं और यह सिद्धी शक्ति पीठ है और यह मां सबकी मनों कामना पून करती हैं माता सब बच्चों की रक्षा करती हैं क्या नाम आपका? बहुत अच्छी जब्चा अच्छा इंवाइर्मेंट है बहुत अच्छी वाई है अच्छा लगने आपके तो नाम रात्री के उप्लक्ष पर यहां पर कई भक्ष जन इस सुपकंड़ा माता के मंदिक के दर्सन करने पहुँचे हैं और साथ ही यहां के तो पुजारी हैं उनसे भी अमारी बात हुई तो उनका यह कहना था कि जो भी भक्ष यहां पर आता है उसकी हर मनों कामना पूर्ण होती है अर्भिन नौटियाल नूजी स्टेट टिरी अड़वाल पौड़ी सिले में स्थित माजवाला देवी का धाम बड़े ही आस्था का केंद्र है गवरात्र में यहां आस्था का सैलाप उमड़ता है मंदिर में मा की अखंड जोती भक्तों के मन में आस्था का संचार करती है मा के दर्शनों के लिए दूर दूर से लोग यहां चले आ कर उसे दिप्त ज्वालेश्वरी के रूप में दर्शन देते हुए उसकी मनों कामना पूंड की और यही वजह भी है कि आविवाहित करने आए तो योग्यवर की कामना को लेका इससी धपीठ में पहुचती है यह देट्टराज पुलाओं की लड़की भी थी सती जो इंदो को प्राप्त थी उसने यहां पर इंदो को प्राप्त करने के लिए तपश्या की थी उसकी तपश्या से खुश होकर माभववती यहां जाला रूप में राजबान हुई उसकी मनों कामना भी पूंड हुई और उसने जो भं मैंगा था पर लोग मांगा था है उनकी म नकामना है शिद्ध हो प्रमा की दर्षण करने के लिए यहां पहुंची हूँ आप सभी भक्तों से यही प्रात्ना है कि आप भी मा जौलबा की दर्षण करके मनो कामना पून करें और मा भगवती सबको इछी तूप प देने लगाता जो बखटों का टाता है वह लगा है सुभा से ही तमाम माता के मंतिरों मे हम रही हैं सुभा जारआ बजे से ही भक्त माता के ध्रत के लिए पहंच रहे हैं और लगातार तस्वीरें हम ने भी आपको दिखाए झाल